बिहार कृषि विश्वविद्यालय हर दिन नए नए प्रयोग में लगी रहती है। ऐसे में किसानों को खेती के लिए नए नए तरीके भी सिखाते हैं। उत्तम किस्म के बीज को भी तैयार कर किसानों को खेती में बढ़ावा देने हेतु तत्परता दिखाती है। ऐसे में किसानों को खेती में मुनाफे के साथ साथ खेती करने में आसानी भी होती है, किसानों की उपज भी अच्छी होती है। कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक सिर्फ किसानों की आय ही नहीं बढ़ाते, बल्कि खाने की सामग्री की उच्चतम क्वालिटी की भी खोज करती है। ऐसे में ही अब विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक डॉक्टर विनायक देसी से जब बात की गई तो उन्होंने बताया कि लीची को खाकर उसके छिलके को फेंक देते हैं। बिहार में लीची का उत्पादन बड़े पैमाने पर होता है। इससे कुछ नया करने का सोचा तो पता चला कि इसके रंग को निकालकर खाद्य पदार्थ के चीजों में प्रयोग किया जा सकता है, जिसके बाद इस पर शोध शुरू किया। इससे रंग निकालकर और इसका सूखा पाउडर के रूप में तैयार किया जाएगा। जब कुलपति डॉक्टर DR Singh से बात की गई तो उन्होंने बताया कि लीची के छिलके में कैंसर जैसे गंभीर बीमारी से लड़ने की भी क्षमता होती है। इसमें कैंसर से बचाव के तत्व होते हैं। उन्होंने बताया कि लीची के छिलके के लाल रंग में एंथोसाइनिन पाया जाता है। इसमें काफी मात्रा में पोषक तत्व और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। इसके रंग को निकालकर कई खाद्य पदार्थ में मिलाया जा सकता है। खाद्य पदार्थों में इसके छिलके के रंग को मिलाकर खाने से शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ जाती है। इससे कैंसर सहित अन्य कई तरह की बीमारियों से बचाव हो सकेगा। उन्होंने बताया कि किसानों की इससे आय भी बढ़ेगी, क्योंकि लीची के साथ साथ उसके छिलके का भी अब उपयोग हो पाएगा, जिससे उसके दामों में वृद्धि होगी, किसानों की आय बढ़ेगी और उच्चतम क्वालिटी का भोजन प्राप्त होगा।
किस पर शोध कर रहे हैं और क्या बेनिफिट मिलने वाला है इसका?
अभी हम लोग मतलब लीची पे काम कर रहे हैं। वो भी लीची छिलके से, वो रेड पे छिलका से वो रेड कलर होता है, उसको एंथोसायनिन बोलते हैं हम लोग। उससे मतलब हम लोग वो मतलब नेचुरल कलरेंट है, तो एंथोसायनिन वो एक्सट्रैक्ट करके हम लोग मतलब फूड कलरिंग के लिए ऐड कर सकते हैं, as a food colourant use कर सकते हैं। इससे मतलब आर्टिफिशियल कलरिंग एजेंट जो भी बाहर में यूज़ करते हैं कमर्शियली फूड के लिए, तो वो अवॉइड कर सकते हैं। उसके प्लेस में हम लोग ये यूज़ कर सकते हैं।
मतलब लीची के छिलके से नेचुरल कलर तैयार होकर आएगा।
हाँ,
क्या नाम हुआ आपका?
विनायक, डॉक्टर विनायक देशी।
विश्वविद्यालय के माध्यम से ही जीआई प्राप्त हुआ है और शाही लीची के जो नाम है पूरे हिंदुस्तान में जाना जाता है। ये हमारे लिए गर्व की बात है। और शाही लीची का उत्पादन और ज़्यादा मात्रा में हो, इसके पौधे हम लोग ज़्यादा तैयार करेंगे ताकि अधिक से अधिक किसानों को उसको हम दे सकें और इसकी पैदावार बढ़े और इसको एक्सपोर्ट क्वालिटी, एक्सपोर्ट में और ज़्यादा बिहार के किसानों को फ़ायदा मिले, इसके ऊपर हम लोग काम करेंगे।
अन्य लीची भी हैं सर, शाही लीची के अलावा स्पेशल।
और जितने भी लीची हैं बिहार राज्य में जहाँ जहाँ होता है उसका हम लोग एक क्वालिटी एनालिसिस करेंगे पूरे बिहार राज्य से ला करके, और उसका एक तुलनात्मक अध्ययन करेंगे कि शाही लीची से अन्य लीचियों में कितना क्या कमी है, और उसी के अनुसार हम लोग एक प्रोग्राम, रिसर्च प्रोग्राम के जरिए और आगे बढ़ेंगे।